Articles को देखते हैं। Articles इंग्लिश लैंग्वेज की विशेषता है। Articles भारतीय भाषाओं में नहीं पाए जाते हैं, लेकिन इंग्लिश की एक आवश्यकता होते हैं। डिक्शनरी में आर्टिकल के तीन अर्थ दिए गए हैं। आर्टिकल का पहला अर्थ है कोई वस्तु या सामान। आर्टिकल का दूसरा अर्थ समाचार पत्र या पत्रिका में छपा कोई लेख होता है, यानी जब कोई लेख पत्रिका में छपता है या अखबार में छपता है तो उसे आर्टिकल कहते हैं। हमारे लिए आर्टिकल का जो तीसरा अर्थ है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ग्रामर में आर्टिकल दो प्रकार के होते हैं। एक IndefiniteArticle होता है जिसमें ए और एन आता है, दूसरा DefiniteArticle होता है जिसमें दी आता है। तो जैसा डिक्शनरी में है आप देखें, three grammar the words a an the IndefiniteArticle are the the DefiniteArticle. तो आप वावल तो जानते ही हैं, वावल को हिंदी में स्वर कहते हैं। ए ई आई ओ यू, ये पांच शब्द जो हैं ये वावल कहलाते हैं। इन अक्षरों को छोड़ करके, यानी इन पांच अक्षरों को छोड़ करके बाकी सभी अक्षर कॉन्सोनेंट या व्यंजन कहलाते हैं। तो ए ई आई ओ यू ये जो पांच अक्षर हैं जिनको मैं भूल से शब्द कह गया हूँ, तो ये जो पांच अक्षर हैं ये वावल्स हैं। आए आर्टिकल के बारे में और ज़्यादा ध्यान से कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखें। आर्टिकल दो प्रकार के होते हैं या दो श्रेणियों में विभाजित होते हैं और संख्या में कुल तीन होते हैं। Number one DefiniteArticle the, number two IndefiniteArticle a an. अब इसको समझने के लिए कुछ उदाहरणों को ध्यान से देखें। नंबर एक, I saw an elephant and a horse on the road.
इस उदाहरण में तीन आर्टिकल्स का उपयोग किया गया है, an elephant, a horse, the road. यह प्रेजेंट, यह पास्ट इंडिफिनिट टेंस का वाक्य है। I saw an elephant and a horse on the road. यह पास्ट इंडिफिनिट टेंस का वाक्य है, जिसका अर्थ है कि मैंने सड़क पर एक हाथी और एक घोड़ा देखा। यहाँ पर एन एलिफेंट और अ हॉर्स तथा द रोड शब्दों का उपयोग किया गया है। एलिफेंट, हॉर्स दोनों सिंगुलर कॉमन नाउन हैं। एलिफेंट का प्रोनाउंसिएशन ए एक स्वर या वावल से होता है, इसलिए इसके पहले एन लगाया गया है। हॉर्स का प्रोनाउंसिएशन उच्चारण हा यानी व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट से होता है, इसलिए इसके पहले ए का प्रयोग किया गया है। उदाहरण दो देखते हैं। A girl has been swimming in the Ganges for an hour. यह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का वाक्य है। अ गर्ल एक लड़की, द गंगाज गंगा में, एन आवर एक घंटे से तैर रही है। गर्ल के पहले ए लगाया गया है क्योंकि उसका उच्चारण गा कॉन्सोनेंट से हो रहा है। आर के पहले एन लगाया गया है क्योंकि इसका उच्चारण ओ, अ यानी एक स्वर वावल से हो रहा है। नदियों के पहले डी लगता है, इसीलिए गंगाज के पहले डी लगाया गया है। तीसरा उदाहरण देखते हैं। An alien says that an M A reads in a university on the earth. एक एलियन है जो कि कहता है कि पृथ्वी पर यूनिवर्सिटी में एक एम ए पढ़ता है। यहाँ पर एलियन के पहले एन लगाया गया है क्योंकि यह सिंगुलर कॉमन नाउन है और इसका उच्चारण ए से होता है। यह अनिश्चित भी है। एम ए का उच्चारण ए से होता है, एम, इसीलिए इसके पहले एन लगाया गया है, जैसे एलियन के पहले एन लगाया गया है।
यूनिवर्सिटी के उच्चारण, यूनिवर्सिटी का प्रोनाउंसिएशन या से होता है, इसलिए इसके पहले ए लगाया गया है। इसे आप ज़्यादा ध्यान से देखें, यूनिवर्सिटी का उच्चारण या से होता है, या कॉन्सोनेंट या व्यंजन है। पृथ्वी या अर्थ के पहले दी लगता है, मून के पहले भी दी लगता है, सन के पहले भी दी लगता है, यानी जो हेवनली बॉडीज होती हैं, स्वर्गीय पिंड होते हैं, उनके पहले दी लगता है। The sun, the moon, the earth. Generally A an are used before countable common noun. तो A an countable common noun यानी वो कॉमन नाउन जिन्हें गिन सकते हैं, उनके सिंगुलर के पहले लगता है। आर्टिकल एडजेक्टिव माने जाते हैं, ए डिटर्मिनर माने जाते हैं, यानी आर्टिकल्स ग्रामर के रूप में डिटर्मिनर माने जाते हैं। अब आज का सुविचार देखते हैं। यह सुविचार हैमलेट से लिया गया है। हैमलेट विलियम शेक्सपियर का सबसे बड़ा नाटक है। यह विलियम शेक्सपियर की एक प्रसिद्ध ट्रेजेडी है। एक थॉट है, brevity is the soul of wit. Brevity is the soul of wit. संक्षिप्तता वाग्वैदग्ध्य या वाक चातुर्य की आत्मा है, यानी यदि कोई वाक्य संक्षिप्त होता है तो वो ज़्यादा प्रभाव डालता है। बहुत बढ़ा चढ़ाकर बोलना और बहुत ज़्यादा प्रभावशाली नहीं होता है, यानी सही शब्दों का सही प्रयोग किया जाए और वाक्य छोटा हो तो वो ज़्यादा प्रभावशाली होता है। Brevity is the soul of wit. Thank you.